नमस्ते, इस वीडियो में मैं आपको एक 3-digit number multiplied by 2-digit वाला multiplication example demonstrate करूँगा इसके पहले जो भी multiplication के methods या फिर examples मैंने explain किये हुए उन सब वीडियो की मैंने एक जगे पे links दिये हुए और वो page मैंने नीचे description में share किया हुआ है अगर आपको multiplication का कोई भी difficulty हो किसी भी method के बारे में तो प्लीज आप वो link देख लीजे आपको सारे methods एक ही जगे पे मिल जाएंगे तो अभी शुरू करते हैं 674 multiplied by 21 अभी जैसी के आप जानते हैं जब भी हमें multiplication sum करना होता है तो सबसे पहली बात जो करनी होती है वो है कौन से रॉड से वो शुरू होगा यह तै करना तो यहां पर थ्री डिजिट multiplied by 2 डिजिट है यानि कि हमें 5 डिजिट हमें दिख रहे हैं तो पांच रॉड का काम हो सकता है और हम फिफ्ट रॉड से ओकि पांच वे रॉड से शुरू करेंगे यह हमारा first रॉड यानि कि 10th place digit है 2, उस 2 से हम 674 के हर digit को multiply करेंगे, वो हमारा first part हो जाएगा, उसके बाद second part में units place का digit 1 जो है, उस 1 से 674 को multiply होगा, तो पहले part में शुरू करते हैं, 5th rod से, 2 multiplied by 6, ओके सबसे left वाला जो digit है 6, उससे multiply होगा, so 2 multiplied by 6 होता है 12, वो 12 हम यहां से add करेंगे 1 और 2, फिर अगले rod पे जाएंगे 4th rod पे, 2 multiplied by 7 करेंगे, 2 multiplied by 7 होता है 14, so 1 यहां पे 4 अगले rod पे, फिर से अगले rod पे shift करेंगे, और 2 multiplied by 4, याद रहे 2 multiplied by 4 का answer भले ही 8 हो, लेकिन हमें multiplication on abacus करते समय, हमेशा वो answer 2 डिजिट लेना ह होता है, तो 2 multiplied by 4 का answer हम 0, 8 ऐसे लेंगे, so 0 इस rod पे और 8 अगले rod पे जाएगा, okay, so यह first part अभी खतम हो गया, अभी second part शुरू करेंगे, second part में कैसे होगा, 674 multiplied by 1, यानि कि 3 डिजिट नंबर multiplied by 1 डिजिट का normal procedure हम शुरू करेंगे, so 3 डिजिट multiplied by 1 डिजिट यानि कि 4th rod से क काम शुरू होगा, 1 multiplied by 6 यानि कि 0, 6, so यहाँ पे 0 आएगा और अगले rod पे 6 एड़ होगा, तो वो minus 4 plus 10 की मदद से हो गया, फिर हम एक rod आगे shift कर गए, 1 multiplied by 7 यानि कि 0, 7, so 0 यहाँ पे और 7 अगले rod पे, so minus 3 plus 10 की मदद से मैंने वो कर दिया, फिर से मैं एक rod आगे shift कर रहा ह हूँ, second rod पे, और अभी last step वो है, 1 multiplied by 4 यानि कि 0, 4, so 0 इस rod पे और 4 अगले rod पे यानि कि units place पे आ गया, और final answer जो है हमारा 674 multiplied by 21 का, वो है 14154 यानि कि 14,154, यह हमारा final answer है, okay, so उमीद करता है, आपको यह procedure अब समझ में आ गया हो, और भी examples मैंने उस नीचे दिये हुए link में किये हुए है, explain किये हुए है, तो वो भी एक बार देख लीजे, आपको मेरे हिसाब से कोई भी difficulty अभी essay sums में नहीं आएगी, याद रहे कोई भी दिक्कत आती है, तो please अब सुल जाने की कोशिश करूंगा,